नमस्कार, Sabrang Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं मेघा और आइए नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पे। झारखंड में सरकार बनने के बाद भ्रष्टाचार के आरोपों से घिरे अफसरों पर लगातार कार्रवाई करने वाले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निशाने पर ढेरों अधिकारी है। हेमंत सोरेन ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि भाजपा के शासनकाल में पूरा सिस्टम बिगाड़ रखा था, उनका मकड़जाल चारों तरफ फैला हुआ था। हमारी सरकार धीरे धीरे उसे साफ करने की कोशिश कर रही है। झारखंड के जमशेदपुर पश्चिम विधानसभा क्षेत्र के विधायक बन्ना गुप्ता पहली बार स्वास्थ्य मंत्री बनने पर शहर पहुंचे। मानगो चौक पर अभिनंदन समारोह का आयोजन किया गया था। कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने उनके स्वागत में जमकर आतिशबाजी की। इस दौरान देखते ही देखते वहां लंबा जाम लग गया। इसमें 5 एम्बुलेंस फंस गई। करीब 1 घंटे के बाद एम्बुलेंस जाम से बाहर निकल सकी, लेकिन इसी बीच एक एम्बुलेंस में मौजूद एक मरीज की मौत हो गई। झामुमो के 41वें स्थापना दिवस कार्यक्रम उद्घाटन के मौके पर 51 सूत्री प्रस्ताव पारित किया गया। झामुमो के महासचिव विजय सिंह ने प्रस्ताव पढ़कर सुनाया, जिसे शिबू सोरेन ने पारित किया। इसमें कहा गया है कि सरकार किसी भी कीमत पर झारखंड में CAA और NCR लागू न होने दे। 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीयता तय हो। थर्ड और फोर्थ ग्रेड की नौकरियां पूर्ण रूप से जमाबंदी रायतों के वंशजों के लिए आरक्षित हो। प्रस्ताव में वृद्ध, विधवा और दिव्यांग पेंशन 2000 रुपए करने की भी मांग है। पूर्व केंद्रीय मंत्री व हजारीबाग सांसद जयंत सिंह ने केंद्रीय बजट को लोक कल्याणकारी बताते हुए इसे फील गुड बजट करार दिया है। भाजपा के प्रदेश मुख्यालय में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में उन्होंने बजट के मुख्य बिंदुओं की चर्चा की और झारखंड को बजट से होने वाली लाभों को मीडिया से साझा किया। जयंत सिंह का कहना है कि यह बजट किसान, महिला, युवाओं, मध्य वर्ग के साथ साथ उद्योग जगत के लिए भी हितकारी है। दुनिया में कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के बीच बंगाल स्वास्थ्य विभाग ने राज्य में बांग्लादेश से सटी सीमा पर परीक्षण स्वास्थ्य स्थापित करने का फैसला किया है। राज्य स्वास्थ्य विभाग में स्वास्थ्य सेवाओं के निर्देशक अजय चक्रवर्ती की माने तो बांग्लादेश सीमा से सटी हीली, पेट्रोपोल और गेदे चेक पोस्ट पर मेडिकल जांच की व्यवस्था की गई है। RPF और GRP ने अपने संयुक्त अभियान के दौरान हटिया रेलवे स्टेशन पर 2 यात्रियों से करीब 50 लाख रुपए बरामद किए हैं। तलाशी के दौरान तपस्विनी एक्सप्रेस से ये यात्रा कर रहे 2 यात्रियों से यह राशि बरामद की गई है। राशि बरामद होने के बाद आयकर विभाग के अधिकारियों को सूचना दे दी गई है।
राजभवन उद्यान आम लोगों के लिए खोल दिया गया है। राजभवन खुलते ही हजारों लोगों ने आकर्षक फूल व पेड़ पौधे का दीदार किया। राजभवन की अलौकिक खूबसूरती का दीदार लोग 16 फरवरी तक कर सकते हैं। प्रवेश निःशुल्क रखा गया है। राजभवन में प्रवेश करने के लिए सुबह 9 बजे से ही गेट नंबर 2 पर भीड़ एकत्रित होने लगी थी। 10 बजे आवश्यक सुरक्षा जांच के बाद लोगों को अंदर जाने दिया गया। मौके पर आकर्षण का केंद्र 1967 का मिसाइल टैंक है, जो इस बार प्रदर्शन के लिए रखा गया है। अगर आप सर्दी के जाने की राह देख रहे हैं तो थोड़ा रुकिए, क्योंकि मौसम विभाग ने 4 फरवरी से फिर बारिश का पूर्वानुमान किया है। विभाग के अनुसार 4 फरवरी को झारखंड के कई स्थानों पर हल्के और मध्यम दर्ज की बारिश हो सकती है। 5 और 7 फरवरी तक झारखंड के दक्षिण भागों में भी बारिश का अनुमान लगाया गया है। भारत दुनिया की पहली T20 team है जिसने 5 मैचों की सीरीज का क्लीन स्वीप किया है। भारत पहली बार 5 मैचों की T20 series खेल रही थी और उसने ये कारनामा कर दिखाया। इससे पहले किसी भी देश ने ऐसा कारनामा नहीं किया था। भारत और न्यूजीलैंड के बीच 5 मैचों की जो T20 series खेली गई, उसमें मेजबान टीम को 5-0 से हार झेलनी पड़ी। KL Rahul को इस श्रृंखला में उनके अच्छे प्रदर्शन के लिए मैन ऑफ the series का खिताब मिला। वहीं जसप्रीत बुमराह को उनकी शानदार गेंदबाजी के लिए मैन ऑफ the match का खिताब मिला। संसद के बजट सत्र के दौरान विपक्षी दलों ने CAA, NPR और NRC को लेकर स्थगन प्रस्ताव नोटिस दिया। कांग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल और कुछ अन्य दल पहले ही CAA और NCR पर तत्कालीन चर्चा की मांग को लेकर राज्यसभा में स्थगन प्रस्ताव दे चुके हैं। लोकसभा में कांग्रेस सदस्यों ने प्रश्नकाल के दौरान CAA और NPR के मुद्दों पर भारी हंगामा किया। इस पर भाजपा सांसद प्रवेश वर्मा ने जवाब देते हुए कहा कि कुछ लोग कह रहे हैं कि हम विपक्ष को खत्म करना चाहते हैं। छात्र संगठन ABVP ने स्वच्छता अभियान के तहत शहर के विभिन्न जलाशयों की साफ सफाई में जुटे हैं। सरस्वती पूजा के दौरान शहर में विभिन्न जलाशयों में बड़ी संख्या में मूर्ति और पूजन सामग्री का विसर्जन किया गया है, जिसे ABVP के कार्यकर्ताओं ने पानी से निकालकर साफ किया ताकि पानी को प्रदूषित होने से बचाया जा सके, साथ ही साथ लोगों को नहाने धोने या कपड़ा धोने में परेशानी न हो। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र अब फरवरी माह के अंत में शुरू होगा। अब तक बजट सत्र के 15 फरवरी के आसपास शुरू होने की संभावनाएं व्यक्त की जा रही थी, लेकिन मंत्रिमंडल विस्तार में देरी का प्रभाव बजट पर भी पड़ा है। मुख्यमंत्री इस सप्ताह बजट की तैयारी को लेकर समीक्षा करेंगे और उनके साथ ही बजट सत्र की तिथि को भी अंतिम रूप देंगे। भारतीय जनता पार्टी के सांसद जयंत सिन्हा ने कहा कि यदि झारखंड सरकार जमीन उपलब्ध करा दे तो निश्चित तौर पर केंद्र सरकार प्रदेश में आदिवासी विश्वविद्यालय की स्थापना करेगी। सिन्हा ने कहा कि हमारी सरकार आदिवासी विश्वविद्यालय जरूर खोलेगी, लेकिन यह तभी हो सकता है जब राज्य सरकार इसके लिए जमीन उपलब्ध करवाए। उन्होंने ये बात तब कही जब उनसे पूछा गया कि वित्त मंत्री के बजट भाषण में ट्राइबल्स यूनिवर्सिटी का कोई जिक्र नहीं था।
इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की बैठक करमटोली के IMA hall में आयोजित की गई थी, जिसमें स्टेट एग्जीक्यूटिव मेंबरों के साथ साथ डिस्ट्रिक्ट एग्जीक्यूटिव मेंबरों ने भी भाग लिया। इसके लिए डॉक्टरों की टीम ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात कर इसकी जानकारी भी दी और मुख्यमंत्री ने आश्वस्त किया है कि इस एक्ट को देखा जाएगा। साथ ही साथ मुख्यमंत्री ने डॉक्टरों के साथ एक मीटिंग भी बुलाई है जो बहुत जल्द होगी, जिसमें क्लिनिकल स्टेबल एक्ट पर बात होगी, जो हरियाणा मेडिकल की तरह 50 बेड तक फ्री इलाज कर सकती है।
आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। आगे की खबरों के लिए बने रहिए Sabrang Samachar के साथ। धन्यवाद।